सर एक जगह मैंने देखी थी कि एक हॉस्पिटल में डॉक्टर आते हैं, मेरे आंखों देखी बात है ये, और वो डॉक्टर आके वहाँ पे एक एस सी एस टी का एक डॉक्टर होता है, वहाँ पे उनको मना कर देते हैं कि नहीं मेरे को इनसे इलाज नहीं करवाना है और जनरल डॉक्टर को बुलाइए। तो इस पे आप क्या कहना चाहेंगे कि इस पे अब कहाँ चली जाती है फिर जाति की बात?
ठीक है, ये कि उन्होंने रियलिटी चेक भी दिया।
नहीं, मुझे लगता है ये दोनों स्थिति में बड़ा ख़राब है। देखिए, एक तो ये मैं कहूँगा, आप लोग कह रहे हैं जाति की राजनीति नहीं होती है, जाति रेलिवेंट नहीं है, लेकिन भैया रेलिवेंट तो है। आप लोग भी सब बोल रहे हैं, नौजवान हैं, लेकिन शायद अपनी बातचीत में और जब एक साथ एक जाति के समूह में बैठते हैं तो बात करते हैं। मैं कहता हूँ कि बात करिए
नहीं, मैं कहता हूं हर्षवर्धन जी, एक मिनट, मैं इनकी बात कर रहा हूं, मैं केवल आज के युवा वर्ग की बात कर रहा हूं, वही लोग यहां बैठे हैं, इनके लिए नहीं है रेलेवेंट।
जो यहाँ, ठीक बात है, हाँ, लेकिन असली जो चीज है, जब उन्होंने ये सवाल पूछा तो उनके मन में आया कि आरक्षण उनको क्यों मिला है, शायद यही सवाल है आपका।
नहीं सर, भेदभाव हो रहा है जी।
नहीं नहीं, भेदभाव हो रहा है आपका, वो कह रहे हैं आज भी भेदभाव हो रहा है, ये हम देखते हैं।
नहीं, लेकिन आप कह रहे हैं कि एस सी एस टी का डॉक्टर आया, उसको उन्होंने कहा कि इनकी जगह हम किसी जनरल डॉक्टर से कराएंगे।
हाँ
सर अगर आपको लगता है कि एस सी एस टी का डॉक्टर जो है वो इतना काबिल नहीं है तो फिर आप उनको रिजर्वेशन क्यों दे रहे हैं? क्या पता जनरल कैटेगरी से अफेक्ट हो जाए और जनरल कैटेगरी के जो मतलब अच्छे लोग हैं, जो काबिल हैं, उनको मौका नहीं मिल पा रहा है।
बिल्कुल वही सवाल है उनका। उनका सवाल यही जो आरक्षण की विसंगति है। लेकिन मेरा ये मानना है और बहुत स्पष्ट मानना है कि इस देश में अनुसूचित जाति और जनजाति के जो लोग रहे उनको शिक्षा का, समाज में बराबरी का अधिकार नहीं मिला। हमें वो अधिकार तो देना पड़ेगा। ये हमारी सरकारों के और उनकी नीतियों के लागू करने की समस्या रही कि इतने साल बाद भी आज ये सवाल हो रहा है। और निश्चित तौर पर यह मुश्किल होगी कि कोई योग्य व्यक्ति है उस पर कोई अयोग्य हो, लेकिन शायद वो बहस इससे भी खत्म होती है कि जब आप मेडिकल की सीटें बढ़ा देंगे, जब आपके पास डॉक्टर ज्यादा हो जाएंगे, अवेलेबिलिटी ज्यादा हो जाएगी, तो ये सवाल धीरे धीरे कम होगा।
राहुल जी कुछ कह रहे हैं, फिर मैं अगले आगे बढ़ूं।
देखिए, अगर अगर ये ना जाति का जैसे ये बोल रहे हैं कि बात नहीं होती, तो ये बहुत ट्रेंडी है, यूथ में ये बड़ा ट्रेंड है कि मतलब वो बातें करो जो ट्रेंडी बातें हैं। लेकिन मैं तो अपनी गाड़ी पे जाति सूचक शब्द लगा के नहीं चलाता, मैं वृद्ध लोग तो नहीं चलाते, यंग लोग ही अपनी गाड़ियों पर जाति सूचक शब्द लगाकर ज़ोर ज़ोर से गाड़ियाँ चलाते हैं, तो क्यों?
हम्म,
तो ये कहना और ट्रेंडी बातें करना बहुत आसान है, लेकिन जब आप अपने गांव देहात में जाते हैं, जब आप अपने परिवार के साथ बैठते हैं, तब जो रियलिटी होती है वो मन पे हाथ रख के बताइए कि आप जाति को ध्यान में रखते हैं जब मिलते हुए लोगों से कि नहीं रखते।
घर में कभी जात की बात होती है आप लोगों के? नहीं कभी, मतलब मैं नेगेटिव सेंस में नहीं कह रहा हूं, लेकिन आपकी आपकी अपनी आइडेंटिटी को अपनी अपनी कास्ट से एसोसिएट करके कभी चर्चा होती है कि नहीं होती है?
होती है। तो चलिए, तो ये भी ये भी एक बात है।
नहीं, लेकिन सौरभ जी मुझे लगता है कम से कम आ, हम लोग तो जाति की चर्चा नहीं सुने, हमने भी बड़े होते हुए नहीं सोचा सुना, और हमारी भी दोनों बेटियां हैं, हम लोगों के भी घर में है, कभी जाति को लेकर चर्चा नहीं होती। हाँ, सवाल कभी-कभी असहज करने वाले आते हैं, वो ठीक बात है कि जब वो स्कूल में होते हैं या कुछ बातचीत हुई तो वो सवाल आते हैं, लेकिन जाति की चर्चा घर में न्यूनतम हुई है।
ठीक है,
क्या इससे फिर बढ़ेगी, ये सवाल है।
ठीक है।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।